सब्सक्राइब कीजिए crick on rail YouTube channel को और दबाइए इस पास में दिए गए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके क्रिकेट और Railway से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले। तो hey guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है संस्कार और आप देख रहे हैं Rail Talks. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम हमारे आज के इस Rail Talks एपिसोड को। बात करेंगे हमारी अपडेट्स के बारे में, लेकिन अपडेट्स के बारे में बात करने से पहले हम लोग बात करते हैं हमारी लास्ट वीडियो के पोल के बारे में, जहां पर मैंने आपसे पूछा था कि अगर आप लोग को ऑप्शन दिया जाता है हमसफर एक्सप्रेस और गरीब रथ एक्सप्रेस में से किसी एक को चूज करने का, तो आप लोग किसको चूज करेंगे। तो आप में से सेवेंटी फोर परसेंट लोग जो है वो चूज करते हैं हमसफर एक्सप्रेस को और बाकी के बचे हुए लोग जो है वो चूज करते हैं गरीब रथ को। पर्सनली अगर मैं मेरे बारे में बात करूँ तो अगर मुझको भी इन दोनों ट्रेन में से किसी एक ट्रेन को चूज़ करने का ऑप्शन दिया जाए तो मैं भी हमसफर एक्सप्रेस को ही चूज़ करूँगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो हमसफर एक्सप्रेस है इसमें गरीब रथ के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट है, काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं। हालांकि इसका किराया थोड़ा ज़्यादा है हमारी गरीब रथ से, लेकिन सेफ्टी के से भी अगर हम लोग देखे जाएँ तो हमारी जो गरीब रथ है वो आईसीएफ कोचेस के साथ में चलती है और वहीं हमारी जो हमसफर एक्सप्रेस है वो चलती है एलएचबी कोचेस के साथ में। तो एक तरीके से देखा जाए तो सारे ही कंपेरिजन में हमसफर एक्सप्रेस जो है वो बहुत आगे है गरीब रथ एक्सप्रेस से। अब देखने वाली बात यह रहती है कि Indian railways आगे जाकर हमारी गरीब रथ एक्सप्रेस को ऑपरेशन में रखती है या फिर पूरी तरीके से एलिमिनेट करती है, क्योंकि धीरे धीरे कर कर हमारी जो गरीब रथ एक्सप्रेस है वो खत्म ही होती जा रही हैं। अब अगर हम लोग बात करें आज की वीडियो के पोल के बारे में, तो दोस्तों आज की वीडियो के पोल के लिए आप लोगों का सवाल ये है कि गरीब रथ एक्सप्रेस को खत्म करने से अच्छा क्या हम इसको एलएचबी कोचेस में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रिसेंटली एक इमेज लीक होकर आई है एलएचबी कोच की, जहां पर कि आप लोगों को जो साइड लोअर वाली साइड रहती है वहां पर आप लोगों को साइड मिडल बर्थ देखने के लिए मिल रही है। तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में आप लोगों को बहुत ही जल्दी एक एलएचबी रैक की गरीब रथ भी देखने के लिए मिल जाए। तो आप लोगों को क्या लगता है कि क्या ये पॉसिबल हो सकता है और क्या आप लोगों को आने वाले टाइम में एक एलएचबी गरीब रथ देखने के लिए मिल सकती है या फिर नहीं मिल सकती है, मुझे बताइए। ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक कर कर पोल दिया हुआ है, इसके बारे में हम लोग कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं वीडियो में आगे, बात करते हैं पर हमारी सबसे पहली अपडेट की। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी मुंबई से लेकर पुणे वाला जो हमारा रेलवे ट्रैक है उसको लेकर, या फिर जो रेल लाइन है उसको लेकर। दोस्तों मानसून के आने के बाद में हमारी जो मुंबई की पूरी लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा अस्त व्यस्त सी हो गई है और पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें यहाँ पर जो पूरी रेलवे लाइन है वो तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डिस्टर्ब चल रही है, काफ़ी सारी ट्रेनें कैंसिल चल रही हैं, काफ़ी सारी जो ट्रेनें जो हैं उनको रीशेड्यूल करके चलाया जा रहा है। पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें तो थोड़े टाइम पहले यहाँ पर अभी जो एक मालगाड़ी है वो भी डीरेल हो गई थी, जिसकी वजह से यहाँ पर जो रेलवे ट्रैफिक है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है अस्त व्यस्त हो गया था। इसके पहले यहाँ पर लैंडस्लाइड हो गई थी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मलबा इकट्ठा हो गया था रेलवे ट्रैक के ऊपर। तो दोस्तों कल रात में भी साढ़े आठ बजे के आसपास यहाँ पर आ, मंकी हिल के पास में एक जगह है जहाँ पर कि लैंडस्लाइड हुआ, जिसके बाद में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मलबा इकट्ठा हो गया था रेलवे ट्रैक के ऊपर। इसके बाद में तकरीबन दो तीन घंटे तक यहाँ पर हमारा जो पूरा रेलवे ट्रैफिक है वो इफेक्टेड रहा था, लेकिन यहाँ पर रेलवे ने काफ़ी जल्दी इसको पूरी तरीके से सही कर लिया था और हमारी जो ट्रेनों का ऑपरेशन है वो सही हो गया था।
गनीमत वाली बात यह है कि इस लैंडस्लाइड के टाइम पर आसपास से कोई भी ट्रेन नहीं गुजर रही थी। अगर गुजर रही होती तो शायद कुछ कैजुअलिटी हो सकती थी। तो बहुत ही अच्छी बात है कि कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है। उम्मीद करते हैं कि आगे जाकर भी Indian railways इसी तरीके से जो हमारे मतलब ऐसे कुछ होता है लैंडस्लाइड वगैरह या फिर ऐसा कुछ भी कैजुअलिटी वगैरह होती है तो उसको बहुत ही जल्दी फिक्स करके हमारा जो Railway का ट्रैफिक है उसको सही कर देगी। उम्मीद ये भी करते हैं कि यहाँ पर मुंबई की जो बारिश है वो काफ़ी ज़्यादा जल्दी जो है थोड़ी कम हो जाएगी। बंद होना तो सही बात नहीं है, थोड़ी कम हो जाएगी, जिसके बाद में यहाँ पर हमारा जो Railway का ट्रैफिक है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारे Rail मंत्री श्री Piyush goyal की तरफ से। दोस्तों यहाँ पर हमारी जब Indian railway से इसने जब से अनाउंस किया है कि यहाँ पर हमारी जो Indian railways की ट्रेन है उनको प्राइवेट हैंड्स में दिया जाएगा ऑपरेशन के लिए, तब से ही यहाँ पर हमारी काफ़ी सारी Railway की यूनियंस हैं जो कि लगी हुई हैं Railway के पीछे, जो कि मना कर रही हैं Railway को ये सब काम करने के लिए, क्योंकि उनको ये लग रहा है कि उनकी जो जॉब सिक्योरिटी है और उनकी जो जॉब है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी या फिर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर खतरे में चली जाएगी। तो इसी के मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर हमारे जो Piyush goyal साहब हैं उनने एक चीज़ को बहुत ज़्यादा क्लियर कर दिया है कि यहाँ पर हमारी जो Railway है वो अपने एम्प्लॉयज़ के साथ में कुछ भी गलत नहीं होने देगी। उनका जो इंटरेस्ट है बिल्कुल यहाँ पर ध्यान में रखा जाएगा, कुछ भी गलत नहीं होने दिया जाएगा उनके साथ में। और अगर Indian railways Privatization की तरफ में बढ़ भी रही है तो वो पूरी तरीके से प्राइवेट हैंड्स की तरफ में नहीं जा रही है। यहाँ पर ऑपरेशन जो है पूरी ट्रेन का वो सिर्फ Indian railways के हाथ में ही रहने वाला है, सिर्फ मेंटेनेंस जो है वो जाने वाला है प्राइवेट कंपनीज के हाथ में। तो हो सकता है कि यहाँ पर जो जॉब्स है उसमें थोड़ा बहुत तो ऊपर नीचे आएगा ही अगर प्राइवेट कंपनीज यहाँ पर इन्वॉल्व होंगी तो। हालांकि यहाँ पर अगर बोला गया है कि जॉब सिक्योरिटी पे किसी भी तरीके की या फिर आप बोल सकते हैं कि जॉब पे किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो हो सकता है कि कुछ भी ना हो। अब देखने वाली बात ये रहती है कि आगे जाकर क्या होता है, कब यहाँ पर हमारी जो पहली ट्रेन है वो प्राइवेट हैंड्स में जाती है और कौन सी ट्रेन जाती है और कहाँ पर ये चलती है। देखते हैं क्या भी अपडेट रहती है इसको लेकर, जो भी अपडेट आती है पता चल जाएगा आपको किसी ना किसी Rail Talks के एपिसोड में। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारे Rail Budget को लेकर। दोस्तों यहाँ पर हमारी Indian railways को पैंसठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का यहाँ पर इस बार जो है Budget मिला है। पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें 2019 या 20 वाले, 2019-20 का हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है इसके लिए। हालांकि इसके लिए मैं एक डिटेल वीडियो प्लान कर रहा था, दोपहर में आने वाली थी वो वीडियो, लेकिन यहाँ पर इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है जिसकी वजह से यहाँ पर मैं इस रूम पर नहीं आ पाया। पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूँ तो ये जो रूम है ये मेरे घर से चार पाँच किलोमीटर दूर है। यहाँ पर आने में मेरे को बीस पच्चीस मिनट लग जाते हैं, लेकिन यहाँ पर बारिश इतनी तेज़ हो रही है जिसकी वजह से मैं यहाँ पर दोपहर में नहीं आ पाया था और उसी वजह से शायद आप लोगों को वीडियो नहीं मिल पाई है। तो कोशिश मैं पूरी करूँगा कि कल दोपहर तक मैं किसी ना किसी तरह से उस वीडियो को बनाकर आप लोगों तक पहुँचा ही दूँ। काफ़ी सारी यहाँ पर जो पॉइंट्स है उसमें मेरे को आपके साथ में डिस्कशन करना है, तो अगर पॉसिबल होता है तो कल दोपहर तक बारह बजे के पहले ही शायद आप लोगों को वो जो वीडियो है वो मिल जाएगी। जैसा भी अपडेट रहती है आप लोगों को पता चल जाएगा, कम्युनिटी टैब में एक बार चेक कर लीजिएगा। अब हम लोग बढ़ते वीडियो में आगे बात करते हैं हमारी अगली अपडेट की। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारे उधमपुर, श्रीनगर और बारामूला के बीच में बन रही हमारी पूरी Railway लाइन को लेकर या फिर इस Rail प्रोजेक्ट को लेकर। दोस्तों रिसेंटली यहाँ पर एक सर्वे कंडक्ट किया गया है या फिर आप बोल सकते हैं कि इंस्पेक्शन कंडक्ट किया गया है, जहां पर कि एक रिपोर्ट निकल कर आई है कि सेवेंटी परसेंट टनल बनाने का जो काम है इस पूरे Rail प्रोजेक्ट में वो पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया गया है।
इसका मतलब कि हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत ही जल्दी यहाँ पर ये जो पूरा Rail प्रोजेक्ट है ये कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद ये जताई जा रही है कि आने वाले दो या तीन सालों में यहाँ पर ये जो पूरा Rail प्रोजेक्ट है इसको कंप्लीट कर लिया जाएगा और आप लोग काफ़ी आसानी से यहाँ पर इस पूरे Railway लाइन पर ट्रैवल कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं कि Railway बहुत ही जल्दी इस काम को कंप्लीट कर लेगी। बढ़ते हैं वीडियो में आगे, बात करते हैं अगली अपडेट की। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है पुणे से लेकर एर्नाकुलम के बीच में चलने वाली Poorna express को लेकर। दोस्तों Indian railways ने काफ़ी अच्छा काम किया है, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि यहाँ पर हमारा जो मिशन रफ्तार है वो चल ही रहा है काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से। और इसके अंडर अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी सारी मेल और एक्सप्रेस ट्रेन जो हैं उनकी स्पीड को जो है इंक्रीज़ किया जाता है, उनके ट्रैवल टाइम को कट किया जाता है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमारी जो Poorna express है इसे नवंबर दो से दो घंटे पैंतीस मिनट का जो ट्रैवल टाइम है वो कट कर दिया गया है। यानी कि अभी तो आप लोगों को दो तीन महीना थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, लेकिन दो नवंबर के बाद में इसका जो पूरा शेड्यूल रहेगा, पूरी जो टाइमिंग रहेगी वो चेंज कर दी जाएगी। जिसके बाद में आप लोग अगर पूर्णा से एर्नाकुलम के बीच में जाते हैं इस पर्टिकुलर ट्रेन से तो आप लोगों का जो ट्रैवल टाइम है वो दो घंटा पैंतीस मिनट कम हो जाएगा, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। उम्मीद करते हैं कि आगे जाकर भी Indian railways इसी तरीके से हमारी मेल एक्सप्रेस और सुपर फास्ट ट्रेन के ऊपर भी फोकस करती रहेगी। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी Modi गवर्नमेंट यानी कि Modi सरकार को लेकर। दोस्तों पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें Railway के सेक्टर की तो यहाँ पर अभी Modi का 2.0 शुरू हो गया है, यानी कि Modi की नई सरकार शुरू हो गई है। लेकिन वहीं अगर हम लोग बात करें पुराने सत्र की या फिर पुराने टर्म की तो यहाँ पर पुराने टर्म में Modi सरकार के अंडर में हमारी जो Railway है उसका जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो सेवन पॉइंट एट परसेंट तक कम हो गई है। अब इसके बारे में अगर हम लोग बात करें कि क्या वजह रही होगी कि यहाँ पर जो प्रॉफिटेबिलिटी है ये कम रह गई है, तो मुझको ऐसा लगता है कि अभी जो हमारी Indian railways है उसका कैपिटल एक्सपेंडिचर बाकी साल के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। और कैपिटल एक्सपेंडिचर कब बढ़ता है? जब यहाँ पर हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान देते हैं, यानी कि हमारी जो ट्रैक है वो नए डल रहे हैं, डबलिंग का काम चल रहा है, इलेक्ट्रिफिकेशन का काम चल रहा है, स्टेट, स्टेशन वगैरह का मॉडर्नाइजेशन चल रहा है, रीडेवलपमेंट चल रहा है। तो इन चीज़ों के ऊपर जब आप लोग पैसे खर्च करते हैं तो ये सारी चीज़ें आ जाती है हमारी कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर। तो अगर इन सारी चीज़ों की वजह से थोड़ी बहुत प्रॉफिटेबिलिटी कम हो रही है तो एक तरीके से देखा जाए तो ठीक ही है, लेकिन ये प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए। उम्मीद ये जताई जा रही है कि आने वाला भी ये जो एक साल रहेगा इसमें ये जो प्रॉफिटेबिलिटी है जो नीचे गई है ये और भी ज़्यादा जो है ऊपर आ जाएगी, मतलब इसको कवर करते हुए भी और ऊपर हम लोग चले जाएंगे। तो अच्छी बात है, देखने वाली बात ये रहती है कि Indian railways इसको कवर करने के लिए और क्या-क्या स्टेप्स लेती है। पर्टिकुलरली आप लोगों का क्या सोचना है इस अपडेट के बारे में मुझे ज़रूर से बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। दोस्तों यहाँ पर अगली और आज की जो फाइनल अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है बिलासपुर Railway स्टेशन की तरफ से। दोस्तों बिलासपुर Railway स्टेशन पर एक अभियान चलाया गया था टिकटलेस ट्रैवलर्स के खिलाफ में, जहां पर काफ़ी सारे टीटी जो थे वो अलग-अलग स्टेशन के हिस्से पर जाकर खड़े हुए और काफ़ी सारे यहाँ पर जो टिकटलेस ट्रैवलर्स हैं उनको पकड़ा गया है। यहाँ पर पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें फाइन के कलेक्शन की तो यहाँ पर दो लाख अट्ठासी हज़ार यानी कि two lakh eighty eight thousand का जो फाइन का कलेक्शन है वो किया गया है, जो कि एक बहुत ही बड़ा नंबर है। पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें तो ये सिर्फ एक ही स्टेशन का नंबर है। यही अगर हम लोग अभियान पूरी Indian railways में चलाने लग गए तो फाइन का जो कलेक्शन है ये कहाँ पहुँच जाएगा आप लोग इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। अब मेरी तरफ से आप लोगों को एक ही हिदायत है या फिर एक ही सुझाव है कि जब भी ट्रैवल करिए Indian railways में तो Indian railways की एक छोटी सी टिकट आती है उसके साथ में ही ट्रैवल कीजिए, ज़्यादा महंगी भी नहीं आती। हमारी Indian railways काफ़ी ज़्यादा चीप है एज़ कंपेयर टू बाकी मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, तो हमेशा एक वैलिड टिकट के साथ में ही ट्रैवल कीजिए।
बिना टिकट के ट्रैवल करना वैसे भी जुर्म है, पकड़े जाओगे पाँच सौ हज़ार रुपये तक का जुर्माना लग जाएगा, कोई अच्छी बात होती नहीं है उसमें। इससे अच्छा बीस पच्चीस पचास सौ रुपये की जो टिकट आती है उसके साथ में ही ट्रैवल करो। बस आज के Rail Talks एपिसोड में ये थी कुछ मेजर मेजर अपडेट्स, मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक और नए फ्रेश एपिसोड के साथ में। दोस्तों पॉसिबल होता है तो कल दोपहर तक मैं बिल्कुल जो अपनी Budget वाली वीडियो है, दोपहर भी नहीं करूँगा मैं, दस या ग्यारह बजे तक ही उस वीडियो को अपलोड कर दूँगा, अगर सब कुछ सही रहा, अगर कल का मौसम सही रहा तो। वैसे अगर मौसम सही भी नहीं भी रहेगा तो भी मैं वीडियो जो है उसको अपलोड करूँगा ही, क्योंकि मुझको उस वीडियो की मदद से आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो बतानी है, काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करना है। तो पॉसिबली अब हम लोग मिलते हैं कल सुबह दस या ग्यारह बजे के आसपास। तब तक के लिए be a traveller, be a explorer. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कर दो इसे जल्दी से लाइक कर दो, इसे शेयर अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में। और अगर आप लोग आए हो चैनल पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहा होगा आपको चैनल का लोगो, जिसके ऊपर क्लिक कर आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब। और पास में दिख रही होंगी और दो वीडियो जिनको देखना आप बिल्कुल ही मत भूलिएगा। मुलाकात होगी आपसे बहुत जल्दी एक और नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए be a traveller, be explorer. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।